सभी किसान मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक है आज 26 जुलाई 2022, वार मंगलवार, समय हुआ है लगभग लगभग साढ़े आठ। वीडियो आपके पास आठ बज के पैंतीस से चालीस मिनट तक आएगा। बात कर लेते हैं किसान भाइयों, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी। इंदौर की चौइत्रा मंडी में आलू प्याज लहसुन तीनों जिनसों की कितनी आमदनी देखने को मिली है, वही कल क्या रेट निकल कर आया था इंदौर की चौइत्रा मंडी में। साथ ही साथ हम बात करेंगे नासिक की नागपुर मंडी की, यहाँ पर कितनी आवक और भाव रहा है। इसके बाद हम बात करेंगे अहमदनगर की संगमनेर मंडी की कितनी आवक और क्या भाव रहा प्याज का। नासिक की सटाणा मंडी में क्या रेट रहा, नासिक की देवला मंडी में कितनी आवक और क्या रेट निकल कर आया। साथ ही साथ बांग्लादेश जो प्याज जा रहा है, चौबीस तारीख और पच्चीस तारीख को जो बांग्लादेश प्याज गया वो किस रेट में बिका। मध्य प्रदेश का जो प्याज है वो चौबीस तारीख को एक भी ट्रक अंदर नहीं गया, नासिक के ट्रक गए, गुन पचास ट्रक, सत्योत्तर ट्रक बैलेंसिंग माल रहा। और वहीं अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो जीरो ट्रक अंदर गए। क्या रेट बिका, तो रेट बिका जो नासिक का गोल्टा गोल्टी है वो करीबन बाईस रुपए, उन्नीस रुपए से लगा के बाईस, साढ़े बाईस रुपए प्रति टका। इसको कन्वर्ट करेंगे आप रुपए में तो सोलह सत्रह रुपए के लगभग लगभग बनेंगे, पंद्रह सोलह रुपए प्रति केजी के हिसाब से गया प्याज। लेकिन वो मीडियम क्वालिटी का छोटा प्याज जाता है बांग्लादेश, बड़ा प्याज वो मांग नहीं करते, छोटे प्याज की ज्यादा मांग रहती है, गोल्टा गोल्टी की ज्यादा मांग रहती है। कल यानी कि 25 जुलाई को मध्य प्रदेश की भी कुछ गाड़ियां गई बांग्लादेश, जो ग्यारह से बारह रुपए प्रति किलो के हिसाब से बिका है प्याज बांग्लादेश में। यानी कि जो अंदर गया प्याज वो टका के हिसाब से गया, लेकिन मैं उसको अगर कन्वर्ट करता हूँ रुपए में तो ग्यारह से बारह रुपए प्रति केजी किलो के हिसाब से गोल्टा गोल्टी बिका है। और उसको मंडी से उठाते हैं व्यापारी चार से छह रुपए प्रति केजी में। यहाँ से बोमरा बॉर्डर या होंगास्टा बॉर्डर तक पहुंचने में उसको समय लग जाता है और वहां तक जाने में पाँच सौ छह सौ रुपए का खर्चा आ जाता है, तो दस से बारह रुपए तो वैसे ही बन गया। अब उनको वापस एक्सपोर्ट करना वहां से अंदर, उसमें और खर्च लगता है, टैक्स लगता है कुछ। अब व्यापारी को क्या, एक्सपोर्टर जो है उनको क्या बचा? व्यापारी को तो चलो ठीक है भाड़े से बच जाता है कुछ थोड़ा बहुत, लेकिन जो एक्सपोर्टर है उसको कुछ भी नहीं बचता है। जो जो एक्सपोर्टर है उसको भारत सरकार को सब्सिडी देना चाहिए। अभी दो परसेंट सब्सिडी दे रही है भारत सरकार, उसे बढ़ाकर पांच से सात परसेंट कर देना चाहिए। पांच से सात परसेंट अगर सब्सिडी करती है भारत सरकार तो हंड्रेड परसेंट जो हमारा प्याज है बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर विदेश में एक्सपोर्ट होगा। अभी प्याज के जो भाव है वो बढ़ने की उम्मीद मुझे तो कम लग रही है, क्योंकि नए प्याज का आगमन बेंगलुरु की बीजापुर मंडी में हो चुका है। कल छह गाड़ियां आई थी और देखा जाए तो अभी भाव बढ़ने का कोई चांस मुझे लग नहीं रहा है। हालांकि बरसाती प्याज इस बार बहुत कम रहेगा, उसका मेन कारण है मध्य प्रदेश में प्याज हुआ नहीं है, बरसाती प्याज राजस्थान में बहुत कम है, अलवर जिले में बहुत कम है। साथ ही साथ महाराष्ट्र नासिक में बहुत कम मात्रा में, बहुत ज़्यादा लगाया था, लेकिन वो खराब हो गया बरसात के कारण। वहां पे बाढ़ आई, उस बाढ़ में पूरा कण खत्म हो गया, बह गया। तो उसी कारण से मुझे नहीं लगता आपकी ज्यादा बरसाती प्याज का प्रोडक्शन निकलेगा इस बार। हाँ, जिस जिन्होंने जल्दी प्याज लगा लिया था वो प्याज बड़ा हो चुका है और वो मंडियों में आने वाला है। ये सत्य है, बिल्कुल सत्य है ये बात, और आ भी रहा है। बेंगलुरु में मंडी में कभी दो गाड़ी, कभी चार गाड़ी, कभी छह गाड़ी लग रही है। मतलब ये बहुत बड़ी बात है कि डेली इतनी गाड़ी लग रही है। आ, देख लेते हैं सभी मंडियों में क्या भाव रहा। मैंने आपको थंबनेल में ऐड किया है चौबीस तारीख और पच्चीस तारीख का जो बिल है आ, बोमरा बॉर्डर का, वो बिल मैंने ऐड कर दिया आपको, तो उसमें आप देख लीजिएगा और अंदाजा लगा लीजिएगा। पच्चीस तारीख को उनपचास गाड़ी अंदर गई और छिहत्तर गाड़ियां बैलेंसिंग माल रहा। अंदर बहुत कम ले रहा है बांग्लादेश और बाहर बैलेंसिंग माल माल बहुत ज्यादा रखा हुआ है। साथ ही साथ चौबीस तारीख को सतहत्तर गाड़ी का बैलेंसिंग माल रहा और उनपचास गाड़ियां अंदर ली उन्होंने, मतलब पचास गाड़ी पार नहीं हुआ अभी बांग्लादेश एक दिन में। बात कर लेते हैं इंदौर की चौतरा मंडी की। इंदौर की चौतरा मंडी में कल प्याज ऊपर में एक दो लोट तेरह सौ चौदह सौ रुपए में बिका था। सुपर प्याज जो महाराष्ट्र से आता है और खंडवा साइड से आता है, खंडवा मध्य प्रदेश का ही हिस्सा है, इंदौर के नजदीक में है, लेकिन उस साइड का जो प्याज है बहुत शानदार होता है। महेश्वर मंडलेश्वर ओकर साइड साइड का जो प्याज है बारह सौ से लगा के तेरह सौ रुपये बिका। मध्य प्रदेश का जो प्याज है एक हजार से लगा के बारह सौ पौने बारह सौ के लगभग साढ़े ग्यारह सौ पौने बारह सौ तक रहा। बारह सौ कुछ कुछ के लॉट बारह सौ भी बिके हमारे मध्य प्रदेश के। वहीं अगर बात करें मीडियम प्याज की तो आठ सौ से लगा के नौ सौ साढ़े नौ सौ रुपये, लड्डू प्याज सात सौ से लगा के आठ सौ रुपये, गोल्टा प्याज चार सौ से छह सौ, गोल्टी दो सौ से चार सौ और छाटन पचास से दो सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका। आज की आवक की जानकारी दे देते हैं, कुछ इस प्रकार है। आलू की आवक की अगर बात करें तो आलू की आवक नौ से साढ़े नौ हजार पैकेट, लहसुन की अगर बात करें तो ग्यारह से बारह हजार पैकेट, प्याज की अगर बात करें तो चालीस हजार पैकेट की आवक देखने को मिली है। फाइनल भाव शुरुआती नीलामी का जो वीडियो है इंदौर मंडी का वो देखने को मिलेगा आपको साढ़े बारह से एक के बीच में, जरूर देखिएगा। साढ़े बारह बजे ही डाल दूंगा मैं, कोशिश करूंगा साढ़े बारह बजे वीडियो डालने की। उसमें शाजापुर मंडी का भी भाव देखने को मिलेगा आज आपको, ठीक है, दोनों मंडियों का। और साथ ही साथ महाराष्ट्र नासिक साइड से कुछ मंडियों की जानकारी आती है तो वो भी मैं अवेलेबल करवा दूंगा। मैं अभी शाजापुर मंडी जा रहा हूँ, वहां की क्या जानकारी है वो अपडेट आपको करवाऊंगा साढ़े बारह बजे। अब हम बात करेंगे किसान भाइयों नासिक की नामपुर मंडी की। यहाँ पर आवक हुई है 533 वाहन की, सुपर प्याज बारह सौ चौदह सौ पाँच। अहमदनगर की संगमनेर मंडी की बात करेंगे, यहाँ आवक हुई पैंतालीस वाहन की, सुपर प्याज एक हजार से पंद्रह सौ एक। नासिक की सटाना मंडी की बात करेंगे, यहाँ पर सुपर प्याज एक हजार पचास से चौदह सौ अस्सी। नासिक की देवला मंडी की बात करेंगे, आवक हुई पाँच सौ बारह वाहन की, एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो प्याज है बारह सौ इक्कीस से पंद्रह सौ रुपये तक बिका है। ठीक है मेरे किसान भाइयों, मिलते हैं साढ़े बारह बजे वाले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद सभी किसान मित्रों का। जय जवान जय किसान जय हिंद जय भारत। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा, कुछ सवाल जवाब हो तो जरूर कीजिएगा, और चैनल में पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।